खबर रामा नुज नगर से है जोहां बच्चों को अच्छी सिक्षा देनी के लिए प्रदेश के मुख्यमंत्री ने स्वामिय आत्मनंद स्कूल के नाम से पूरे प्रदेश में कई स्कूलों का निर्मान कराया इसी दोरान विकास खंड मुख्याले के करीब बच्चों के लिए भी शास्की उच्चतर माधमिक विध्याले अगले सत्र से नया आत्मनंद स्कूल खोलने ज़ा रहा है इस भवन की जिन दोर पी डाल्यूडी विभाग करेगा वह आपको बता दे कि जिस भवन में स्कूल खोलने की तैयारी की जारी है वह बिल्डिंग लगबख सत्तर साल पुरानी है और काफी ज़रज़र हालत में है ऐसे में आने वाले समय में बच्चे ऐसी बिल्डिंग में बैठ कर कैसे पड़ेंगे साथी इसके अलावा अन्य और सवाल खड़े हो रहे है पेचिंग का काम चल रहा है यहाँ पे होना है प्लस्तर होना है सीट चेंज होना है अनुमानित 25 क्यास प्लस जी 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 इसमें क्या सच चाहिए गिर रहा है दिवाल अब उसे शुरक्षित तो रहेंगे भी और देख तो रही है पी डबलू टी भी वाक्स सहाथ 36 गड़ प्रदेश के मुख्यमंत्री भूपेज बगेल प्रदेश के बच्चों को अच्छी सिक्षा देने के लिए पूरे प्रदेश भर में स्वामी आत्मानिन इस्कूल खोल रहे है इस इस्कूल में गरीब तपके के बच्चे जाकर के पढ़ते हैं इसे ही उनके दवारा और जग़ा-जगऽ पर भी स्वामी आत्मानिन इस्कूल खोला जा रहा है इस वक्त में जहां पर खड़ा हूँ वो है सास की उच्चतर मार्भी की विद्यालए रामानियगर जहां पर आने वाले सत्र पे एक नया आप लोगो स्वामी आत्मानंद स्कूल देखने को मिलेगा मैं आपको बताऊंगा यहां पर किस प्रकार से PWDV भाग के अधिकारी जो मुख्यमंत्री का सपना है कि यहां पर बच्चे अच्छे से पढ़ाई करें अच्छे से उनका एजुकेशन हो, सुरक्षीत रहें, अच्छे से रहें, सुरक्ष वातार उनको मिले उस पर किस प्रकार से PWDV भाग के अधिकारी परिता लगा रहे हैं, उनको कोसिस कर रहे हैं देखे, मैं आपको दिखाऊंगा, यह जो आप लोग, मैं अपने कैमेरामन को बोलूगा था, बिल्डिंग को दिखाएं, यह जो बिल्डिंग है, इसमें आने वाले सत्र पे, श्वामी आत्मानंद स्कूल यहां पर खुलने वाला है, सबसे पूराना स्कूल है, और इस स्क यहां पर खुलने वाला है, आप लोग देखे, यहां पर कि PWDB भाग के जो इंजीनियर है, वे लोग किस प्रकार से आप भष्टाचार को अंजाम दे रहे हैं, इतने पूराने स्कूल पे देखे, आप लोग यहां पर इसका रिनीवल का काम करा रहे हैं, लगभग बिल्डि आएंगे आने वले सत्वे पढ़ाई करने के लाएंगे, तो उनका क्या भविस होगा आप लोग समझ सकते हैं, आपको बताओं मैं कि इस बेल्डिंग का जब इन लोग रिनीवल का काम कर रहे हैं, तो जब यह देखिए, मैं इस रूम में हूँ, यहां पर यह जो आप लोग यहां से जब प्लास्टर चुड़ा रहे हैं, तो पूरा भर भरा करके पूरा प्लास्टर गिर जा रहा है, यहां पर मैं बात करूं तो यह देखिए, जब इन लोग प्लास्टर ऊपर से चुड़ा रहे हैं, तो यहां पर एक बहुत मजबूत दिवाल था, देख सकत पुरा क्रेख दिवाल ऐसे बिल्डिंग में PWD विभाग के अधिकारी किस अधिकारी ने यहाँ पर सर्वे करके इसको दिया इसमें काम कराने के लिए बोला यह बहुत बड़ा पश्मिचीन खड़ा करता है विभाग के दिकारी के उपर कि इसमें जब आने वाले समय बच्चे इस स्कूल में आकर के पढ़ेंगे तो कहीं कोई घटना दुर घटना मत घट जाए उनके उपर यदि घटेगा तो उसका जीमेदार कौन होगा अब देख सकते हैं यहाँ पर कितना बड़ा दिवाल क्रेक मार दिया है जब यह यहाँ पर सिर्फ रिणी लिंग इसका काम कर रहे हैं तो यह दिवाल पूरा क्रेक मार दे रहा है ऐसे हम बहुत बड़ा सवाल खड़ा होता है कि बच्चे जब यहाँ पर नए सत्र में आकर करके यहां पर छोटे-छोटे बच्चे आ करके पढ़ाई करेंगे तो उनके भविस के साथ यहां पर क्या खिलवार नहीं हो रहा है यहां पर भी वे लोग अपना प्रपोजल बना करके सासन को भेज़ दिये और इतना खस्ता हाल बिल्डिंग को रिनीवल करा रहा है क्या मतलब अगर 30 लाख रुपए के आसपास काई बिल्डिंग है इस बहुत बड़ा सवाल खड़ा होता है कि क्या इतने बड़े भष्टाचार में जो जीले के बड़े धिकारी बैठे हैं उनकी भी इसमें आखे नहीं नजर आती है उनकी भी आखे बंद रहती है या वो जान बुच के ऐसे भष्टाचार को बढ़ावा देने में वे लोग लगे हुए है आने वाले समय में जब यहाँ पर मैं बोलूँगा फ्लास आप इधर आईए कैमरा पर्शिंगे को बोलूँगा कि यह देखे यहां पर यह दीवारे ख्रेप मार चुकी है यह देखे यह यह देखे यहां पर जब इन लोग प्लास्टर निकाल रहे थे तो पूरा यह पर का यह पूरा आप लोग देखिए ऐसा कंडिशन है इस बिल्डिंग का इसको रिनीवल करके इन लोग नया बिल्डिंग यहाँ पर तयार करना था इन लोग को आत्मानदी स्कूल के रहे लेकिन इसी को करके इन लोग सिप फर्मिल्टी एदा कर रहे हैं अब आने वाले समय में देखना होगा कि प्रशासन इस खबर चलने के बाद इस पर कोई संग्यान लेता है या नहीं या आने वाले समय पर यदि इसमें बैटने के बाद इसी बच्चों को कुछ नुक्षान होता है बच्चों के जान के साथ खिलवार पड़ता है तो उसका ज